झाइयाँ, शाइयाँ, pigmentation, hyper pigmentation, melasma, किसी भी तरह के दाग धब्बे निशान अगर आपके चेहरे पर हैं तो believe me this is the remedy for you. मैं आप लोगों के साथ कोई अगड़म शगड़म चीज़ें शेयर नहीं करती हूँ। जितनी भी रेमेडीज मैंने आप लोगों के साथ शेयर की हैं वो सभी लोगों के लिए सूनर और लेटर गजब के रिजल्ट्स दे रहे हैं। क्या मैं डॉक्टर हूँ? जी बिल्कुल भी नहीं, लेकिन जो रेमेडी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ये कोई भी डॉक्टर आपके साथ शेयर नहीं करेगा। जी हाँ, तो आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए है। Do check out what needs to be done ताकि आपकी स्किन चमकने लगे। Hello to my beautiful people out there, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और Preityप्रेरणा के चैनल से दिल से जुड़े हुए हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो बहुत ही देर कर चुके हैं, जाइए चैनल को चेकआउट कीजिए, अपना रीजन ढूंढिए इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए and be a wonderful part of my beautiful family. We call it Preityप्रेरणा। मैं अपने परिवार से मिलने के लिए हफ्ते में तीन दिन बेहतरीन DIY remedies लेकर आती हूँ जिनको यूज करके एवरीबडी is really happy. आप कोई भी वीडियो उठा के चेकआउट कर लीजिए, the comment section is a blessing corner. So be a wonderful part of our family, we would love to have you here. आज की वीडियो में मैं अपने परिवार के लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी बेहतरीन रेमेडी जो कि आपके चेहरे पर वो जो निशान है ना, जो कई सालों से नहीं जा रहा है, उसे फिक्स कर सकता है। बिलीव मी, ये रेमेडी कोई सुनी सुनाई रेमेडी नहीं है, ये मैं खुद के लिए ट्राई कर चुकी हूँ and I have had wonderful results. You can check this out. ये मैं हूँ, ये मेरा कॉम्प्लेक्शन था and this is my complexion right now. So ये लिटरली एक ट्रांसफॉर्मेशन लग रहा है, लेकिन ये सिर्फ बाय प्रोडक्ट है। मैं ये रेमेडी अपने पिंपल के मार्क्स को हटाने के लिए करती थी and gradually I have had such beautiful results for myself. Preityप्रेरणा ने कहा कि गोरे हो गए, रेसिज्म, वाइट कलर स्किन। देखिए, मेरा चैनल हमेशा एक ही बात कहता है कि हर स्किन कलर ब्यूटीफुल है, बेहतरीन है, लेकिन आप अपनी स्किन के हिसाब से उसका सुपर बेस्ट उसको क्या बना सकते हैं, अगर आपने वो अचीव नहीं किया तो वो चीज़ मैं आपको पॉइंट करके देती हूँ and that's all. I am never after कि आप अपने स्किन को गोरा कर लीजिए, ये लगा लीजिए, वो बिल्कुल नहीं। जो फेस पैक, जो रेमेडी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये एक बेहतरीन तरीका है आपके स्किन के जो you know problems हैं उनको क्योर करने का। एंड स्किन कम्प्लेक्शन चेंज होना is a by product, literally एक बाय प्रोडक्ट है। ये कोई रेमेडी स्किन चेंजिंग के लिए नहीं है, लेकिन आपके चेहरे पर जो परेशानियां हैं उनको क्योर करने के लिए है।
सबसे पहले हम उन कारणों की बात करते हैं जिसकी वजह से आपके चेहरे पर दाग धब्बे और निशान आ जाते हैं। पहला रीजन हो सकता है Melasma. Melasma एक ऐसी स्किन कंडीशन है जहां पर आपकी बाहरी सतह एकदम साफ रहती है, लेकिन स्किन के अंदर की जो सतह होती है वो काली पड़ने लगती है, जिनको हम झाइयों के नाम से जानते हैं। जब ये बहुत ज़्यादा हो जाती है तो उस कंडीशन को हम Melasma कहते हैं। Melasma को क्योर करने के लिए आपको इंटरनली अपनी डाइट पर भी ध्यान देना होता है और जो भी टॉपिकल एप्लीकेशन आप कर रहे हैं वो आपकी स्किन पर पेनिट्रेट करे, डीप अंदर जाए, इसका ध्यान रखना होता है, क्योंकि बाहरी नहीं अंदर की सतह पर हमें काम करना है। Second reason could be your pigmentation and hyperpigmentation, जो कि यूवी रेडिएशंस की वजह से होता है, जो कि है सन डैमेज। अगर आप धूप में बाहर जाते हैं और नेसेसरी प्रिकॉशंस नहीं लेते हैं तो आपकी स्किन में जो डिस्कलरेशन आ जाता है, इसको हम बोलते हैं Pigmentation. सन डैमेज जरूरी नहीं है कि सन डायरेक्टली आपकी स्किन पे पड़ेगा तो ही होगा, अगर सिर्फ रेडिएशंस आपकी स्किन पर आ रही हैं तो भी आपको Pigmentation का परेशानी हो सकती है। नेक्स्ट कुड बी पिंपल्स। अगर आपकी एक्ने प्रोन स्किन है और आपको पिंपल्स आते हैं तो बिलीव मी आप उन्हें टच नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि कई लोगों का जो पिंपल अगर आया अपने आप ठीक हो गया, दैट्स फाइन, लेकिन अगर आपने टच कर दिया तो वो अपना निशानी छोड़ जाता है एंड कुछ लोगों के लिए ये लाइफ टाइम भी रह जाता है। जी हाँ, इसीलिए to all the beautiful teenagers out there, pimples को टच करना is a big no. Another reason could be your blackheads, whiteheads and deposition on your face. अगर आपके चेहरे पर डिपोजिशन होता है और आप उसे टच करते हैं तो निश्चित रूप से मान लीजिए कि आपके चेहरे पर निशान होंगे ही होंगे। मेरे नाक पर एक निशान है जो सब पूछते हैं क्या है। It is it is I don't remember कब, लेकिन मैंने पिंपल पॉप किया होगा क्योंकि ये नाखून का निशान है जो जिसने मेरी स्किन को परमानेंटली डैमेज कर दिया। तो समझ में आया, pimple popping is a big no. नाखून और आपकी स्किन दुश्मन है, इनको दूर रखिए। टॉकिंग अबाउट द Remedy, इस Remedy को हम दो स्टेप्स में करेंगे और दोनों ही स्टेप का एक की इंग्रेडिएंट है जो कि है राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा। हमारे पास चावल का आटा नहीं है, आप घर पर मौजूद चावल को पीस लीजिए, जितना बारीक आप पीस सकते हैं। हो गया आपका चावल का आटा रेडी, इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। चावल का जो आटा है, and talking about rice itself, ये आपकी स्किन के लिए एक वरदान है। मैं हर बार बोलती हूँ, आप बोलेंगे हर बार बोलती है, लेकिन ये लिटरली आपकी स्किन को कहाँ से कहाँ पहुंचा सकता है मैं आपको नहीं बता सकती। ये एंटीऑक्सीडेंट्स का भंडार है, ये एंटी इन्फ्लेमेटरी है, ये आपके चेहरे पर साइंस ऑफ एजिंग, किसी भी प्रकार का साइन ऑफ एजिंग आ चुका है, ये उसको क्योर कर सकता है। राइस मात्र पानी होता है, आपको पता होगा कि जब राइस उगता है तो इसको स्टैंडिंग वाटर चाहिए होता है। इतने पानी के सेवन से चावल बनता है, तो ये पूरी तरह से सिर्फ पानी है। जब आप इसको लगाते हैं तो आपकी स्किन नेचुरली मॉइस्चराइज हो जाती है, बेहद खूबसूरत हो जाती है and you are going to be surprised by the nutrients जो ये आपके स्किन को देता है। तो आज जो आपका Pigmentation, जो आपके स्किन पर मौजूद जितनी भी झाइयाँ हैं, उनको हम इसी से फिक्स करने वाले हैं। कैसे? स्टेप नंबर वन के लिए आपको चाहिए एक बड़ा चम्मच चावल का आटा, यानी कि राइस फ्लावर, और इसमें आपको लेना है एक पूरे नींबू का रस। नींबू का रस नहीं लगाना चाहिए, एसिडिक होता है। देखिए, मैं बचपन से लगा रही हूँ, नंबर वन। नंबर टू, नींबू डायरेक्टली नहीं लगाना चाहिए, दैट्स एक्सेप्टेड, लेकिन फेस पैक में नींबू का इम्बाइब, नींबू को इम्बाइब करना इज समथिंग मैजिकल। एक नेचुरल ब्लीच है। आप अपनी ब्लीच को खा के दिखाइए जरा, खा सकते हैं क्या? नहीं खा सकते। मेरे फेस पैक को आप खा सकते हैं। तो आप समझ रहे हैं, कहने का तात्पर्य सिर्फ इतना है कि ये काफी ज्यादा आपकी बॉडी इनको समझती है, खाती है ना, तो उसको समझ में आता है कि दिस इज समथिंग जो हमारी बॉडी सेल समझते हैं कि अरे ये तो हमारे ब्लड भी हमें देता है, यू नो, हम खाते हैं तो ब्लड में जाता है। तो सेल्स उनके लिए काफ़ी फेमिलियर हैं। ब्लीच जो आप मार्केट का लगाते हैं उनके लिए फेमिलियर नहीं है, इसीलिए इसको आप इत्मीनान से लगाइए। ये माइल्ड एसिड है, इसीलिए इसका इस्तेमाल किया जा रहा है, क्योंकि माइल्ड एसिड आपका जो डिस्कलरेशन का इशू है उसे फिक्स कर देगा, आपकी स्किन को आपके स्किन के बेस्ट लेवल तक लेकर जाएगा। तो किसी प्रकार का कोई डाउट मत रखिए। मैं हमेशा बोलती हूँ कि अगर आपको डाउट है तो Remedy ट्राई मत कीजिए, बिल्कुल भी मत कीजिए, क्योंकि ये natural remedies अपना मैजिक आपको सिर्फ तभी दिखाएंगी जब आप इस पर विश्वास करेंगे, otherwise forget it. One more update, अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है और फिलहाल आपको एक्टिव एक्ने है तो भी आप नींबू बिल्कुल भी मत इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि अगर एक्टिव एक्ने है तो वो और परेशान हो सकता है और सेंसिटिव स्किन तो होती पागल है, तो इसीलिए आप दोनों लोग मत इस्तेमाल कीजिए। आप पानी या गुलाब जल ले सकते हैं, नो प्रॉब्लम। जब आप इसको अच्छे से ब्लेंड कर देंगे तो आपको सॉफ्ट हैंड से, देखिए ये चावल है, इसका ये मतलब नहीं है ये सॉफ्ट होगा, ये कच्चा चावल है, तो इस वजह से ये बहुत ज़्यादा बारीक और बहुत ही ज़्यादा यू नो, मिट्टी जैसा होगा, लिटरली मिट्टी जैसा होगा। तो बहुत जेंटल हैंड से आपको एक्सफोलिएट करना है। बिल्कुल भी जहां आपने पुश किया ना, रैश भी हो सकता है। तो मैं पहले ही बता रही हूं कि बहुत जेंटल हैंड से सर्कुलर मोशन में आप इसको अपने चेहरे पर, मैं यहाँ दिखा रही होंगी, आपको करना है and let it be on your face, तभी तो मैजिक होगा। तो अपने चेहरे पर आप इसको रहने देंगे। नींबू और चावल ये दोनों मिलके जो आपकी स्किन को करेंगे ना, फर्स्ट एप्लीकेशन में आपको पता चल जाएगा, आई प्रॉमिस यू। नहीं पता चलेगा तो छोड़ देना, क्या करना है, साइड इफेक्ट कोई नहीं है, सेंसिटिव स्किन नहीं होनी चाहिए बस। 10 मिनट्स इसको अपनी स्किन पर रखने के बाद आप पानी से अच्छे से स्प्लैश करके इसको धो लीजिए। देखिए आप इसको वाइप ऑफ भी कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि ये हल्का सा सूख चुका होगा तो आप अपनी स्किन को बिल्कुल भी परेशान नहीं करना चाहेंगे, इसीलिए जो भी जिससे भी आप वाइप कर रहे हैं या तो आप उसको भिगा लीजिए और सॉफ्टली रिमूव कीजिए या फिर आप पानी से स्प्लैश कर लीजिए। फर्स्ट एप्लीकेशन के बाद ही आपको गजब के रिजल्ट्स दिख जाएंगे, लेकिन ज़्यादा खुश होने की आवश्यकता नहीं है, अभी स्टेप 2 बाकी है। स्टेप 2 के लिए हमें एक फेस पैक अपने लिए रेडी करना है, जिसके लिए आपको एक बोल में चाहिए 1 tablespoon of rice flour यानी कि चावल का आटा and half a teaspoon of chandan यानी कि सैंडलवुड पाउडर। वो सुना है ना आपने, चंदन सा बदन चंचल चितवन। जी हाँ, तो चंदन सा बदन करने के लिए चंदन का इस्तेमाल हम कर रहे हैं, लेकिन जिन लोगों के पास चंदन नहीं है I would say skip it, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चंदन यहाँ पे एक कैटलिस्ट है जो कि आपकी जो झाइयाँ हैं उस प्रोसेस को फास्ट कर देगा, बिलीव मी। लेकिन अगर नहीं है तो ज़्यादा घबराने वाली आवश्यकता नहीं है, आप मत इस्तेमाल कीजिए। और इसमें आपको चाहिए, अगर आप दूध इस्तेमाल कर सकते हैं तो it is going to be a magic, क्योंकि चावल जो है जब आप लगा के छोड़ देंगे तो थोड़ा सा you know खिंचा खिंचा सा फील होता है, दूध उस चीज़ को कॉम्पनसेट कर देता है। लेकिन अगर आप दूध के लिए कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप यहाँ पर गुलाब जल भी यूज़ कर सकते हैं। तो ऑल इन ऑल आपने यूज़ किया है यहाँ पर राइस फ्लावर, चंदन एंड मिल्क। लेकिन चंदन नहीं है तो स्किप कर सकते हैं, मिल्क सूट नहीं करता है तो आप गुलाब जल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको आप अच्छे से मिला लीजिए and apply it all over your face. Believe me, इसके बाद आप 10 से 15 मिनट के लिए सो जाइए, टेक अ नैप, क्योंकि ये इतना रिलैक्सिंग होता है। The sandalwood powder is so cooling on your face that you are going to be amazed. ये आपके चेहरे पर बहुत ही बहुत ही you know beautifully काम करता है। इस एप्लीकेशन के बाद ही आपको दिख जाएगा कि आपकी स्किन ब्यूटीफुली रिवर्ट कर रही है, बहुत ही खूबसूरत सा you know जो डिस्कलरेशन का इशू है वो फिक्स हो रहा है। कैसे इस्तेमाल किया जाए देखिए, इस पर्टिकुलर स्टेप 1 एंड स्टेप 2 जो लगातार एक साथ करने हैं, ये आप वीकली कर सकते हैं। 10 टू 15 मिनट्स के बाद ये काफ़ी हद तक सूख जाएगा। आप इसको कंप्लीटली मत सुखाइए, आप इसको हल्का हल्का गीला रहने दीजिए। एंड इसके बाद आपको अपने चेहरे पर करना है पानी स्प्लैश, ताकि वापस से गीला हो जाए। अकड़ा हुआ फेस मास्क कभी नहीं उतारते हैं, उसको हल्का सा you know आप गीला कर लीजिए, जेंटली इसको रब कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जेंटली I said, रगड़ना नहीं है, जेंटली रब कर लीजिए and then wipe it off. Believe me, ये आपके चेहरे को इतना neat and clean and you know beautify कर देता है that you are going to really be happy. मैं सच बता रही हूँ, आप बहुत खुश होने वाले हैं।
लेकिन इमीडिएटली आफ्टर दिस आपको लगाना है मॉइस्चराइजर। जिनकी dry skin है उनको बहुत ज़्यादा ड्राई लगने वाला है, तो आप सेटाफिल का जो मॉइस्चराइज़र आता है वो बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग है, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Oily skin and average skin वाले जो हैं, आप लोग नॉर्मल एलोवेरा का यूज़ करके you know just pat dry your face and then apply the aloe vera gel, you are good to go. कब कब कैसे कैसे इस्तेमाल करें, देखिए आप हफ्ते में दो दिन यूज़ कर सकते हैं अगर आपको बहुत सीवियर कंडीशन है। लेकिन अगर आपको you know just कुछ निशान है या समथिंग, आप वीकली यूज़ कर सकते हैं। ये आपको रिजल्ट्स डेफिनेटली देगा, लेकिन जैसे कि मैं आपको बोल रही हूँ कि वीकली यूज़ करना है तो चार एप्लीकेशन एक महीने में होती है, which makes it a little you know lengthier process हो जाता है। इस वजह से पेशेंट रहना बहुत आवश्यक है। अगर आपके पास पेशेंस है और natural remedies के प्रति फेथ है तो ये आपकी स्किन को अनदर लेवल पहुंचा सकता है and you are going to be really happy. Positives and negatives of the remedy. देखिए पॉजिटिव्स तो बहुत सारे हैं। आपकी कंप्लेक्शन काफ़ी क्लियर हो जाएगा, आपकी स्किन रेडिएंट हो जाएगी, साइंस ऑफ एजिंग आपसे बहुत दूर चले जाएंगे, pigmentation, hyper pigmentation, melasma, ये सारी कंडीशन काफ़ी हद तक नीचे आ जाएंगी and you are going to have a very healthy skin. Negatives, आपकी स्किन थोड़ी सी you know stiff feel कर सकती है after using this face pack, लेकिन अगर आप इसको मॉइस्चराइज करते हैं, जैसे आपने पैट ड्राई किया इमीडिएटली उसके बाद आपने you know इसको थोड़ा सा मॉइस्चराइज कर दिया अपनी स्किन को, तो आपको वो खिंचाव महसूस बिल्कुल नहीं होगा and you are going to be really happy. Addressing few of the queries, क्या बॉयज इसे यूज कर सकते हैं? जी खुशी खुशी यूज कर सकते हैं। क्या टीनेजर्स इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। लेडीज, विमेन, बच्चे सब इसका इस्तेमाल कर सकते हैं and make the most out of it. तो आशा करती हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो do subscribe to the channel. I will see you all in the next video with something magical for your skin, health and hair. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और Preityप्रेरणा के चैनल से जुड़े रहिए।